धन्यवाद सभापति महोदय। सबसे पहले मैं इसलिए धन्यवाद देना चाहती हूँ कि जिन्होंने मुझे कुछ समय पहले मैं मार्केट जाती हूँ कि नहीं ये सवाल पूछा था, मैंने सोचा वो भी अपनी कुर्सी खाली नहीं करेंगे तो उनको मैं बता सकूं कि जब दो हज़ार चौदह में एक राष्ट्रीय ऐतिहासिक विजय Bharatiya Janata Party N D A को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को मिली और उनको एक ऐतिहासिक हार मिली और उसके बाद उनको अभी तक पता नहीं था, लेकिन अभी नए नए आटे दाल के भाव भी पता चलने लग गए। चलो आटे दाल के भाव तो पता चल गए। जो दो हज़ार चार से लेके दो हज़ार चौदह तक कांग्रेस के युवा वरिष्ठ नेता ये कहते गए सभापति जी कि वो युवा है, वो देश के युवाओं की चिंता करते हैं, महंगाई के खिलाफ लड़ रहे हैं, लेकिन थोड़ी उन्हें जमीनी हकीकत अपने चुनाव अपने वक्त पता चलती यू पी ए के वक्त, तो ये हिम्मत नहीं करते खड़े रह के कि महंगाई किसकी है और महंगाई किसकी नहीं है। आज उनकी हिम्मत की मैं दाद देती हूं कि वो यहाँ आज बैठे नहीं है तो उनको हर सवाल का जवाब सीधे सीधे हम दे देते। सबसे महत्वपूर्ण बात है, उन्होंने आटे दाल के भाव के बारे में कहा, दाल तक आए, दाल तक आए और दाल तक उन्होंने ये भी कहा कि एम एस पी और मार्केट प्राइस में कुछ फर्क है। अभी आदरणीय वित्त मंत्री जी ने कहा कि एम एस पी और मार्केट प्राइस अलग होती है, उसका वित्तीय अंडरस्टैंडिंग अलग होता है। मुझे भी अचंभित हो गई जो इतने साल से गांव गरीब जनता के उत्तर प्रदेश से लेके पूरे देश भर की जनता से बात करते रहते हैं, यहाँ कभी चाय पीते, कभी कलावती के घर जाते हैं, कभी गुजरात जाते हैं, कभी कहीं और सब जगह उनका पॉलिटिकल टूरिज्म चालू रहता है, लेकिन उस पॉलिटिकल टूरिज्म में उनको ये नहीं पता चला कि आटे दाल का ये जो भाव बढ़ गया है वो दस साल के कुकर्म के उनकी ही सरकार से बढ़ गया है। मैं ये आंकड़ों के साथ भी बता सकती हूँ अध्यक्ष सभापति महोदय कि जब हम वर्तमान के बारे में बात करते हैं,
Don't interrupt.
it's not his mistake, his boss is not there. वर्तमान की स्थिति जब आपके सामने आती है और जिस वर्तमान के लिए हम अभी लड़ रहे हैं कि इस वर्तमान में हमें वर्तमान अंधकार की तरह दिख रहा है, वर्तमान गलत दिख रहा है, लेकिन वर्तमान कब पैदा होता है? जब इतिहास बनता है तब वर्तमान पैदा होता है। और इन्होंने बनाए हुए दस साल के अंधकार के इतिहास से आज हम वर्तमान में ये स्थिति देख रहे हैं। लेकिन वर्तमान में काम करना भी उतना जरूरी है कि देश के भवितव्य के लिए, आने वाले भविष्य के लिए हमें काम करना है। जब दाल की प्राइस के बारे में बात किया जाते हैं तो दाल में काला क्या है, ये पहले इनके काले धन के रूप से उनको देखना चाहिए। आज किस प्रकार की दाल काली हो रही है, दाल में क्या काला है, दाल की क्या कीमतें हैं। मुझे तो बहुत मैं अचंभित हो गई कि जिस प्रकार से कीमतें उन्होंने निकाली, जब वो कुछ साल पहले देखते तो उनको पता चलता दाल की कीमतें इतनी ज्यादा बढ़ क्यों गई है।
हम सरकार में हैं, हम जानते हैं दाल की कीमतें बढ़े हैं, हम कोई झूठ मूठ नहीं कह रहे कि दाल की कीमतें नहीं बढ़ी नहीं है, काल्पनिक रूप से बढ़ाई जा रही है। लेकिन हमने ये किया कि जब दाल की कीमतें बढ़ती गई, जब सपोर्ट प्राइस कम, मिनिमम सपोर्ट प्राइस जिस रूप से बढ़ाते गए हम, क्योंकि हमारे किसानों को तकलीफ कम हो, जब दाल की प्राइस बढ़ती गई तो सबसे पहले एडवाइजरी पूरे देश भर में पी एम ओ ने भेजी गई। आज उत्तर प्रदेश आप देखें, आप महाराष्ट्र देखें, राजस्थान देखें, ऐसे कितने राज्यों में जब एडवाइजरी भेजी गई, उन एडवाइजरी में पहली बार इतिहास में जो दाल के बिचौले हैं, होर्डर्स है, उन पे क्रिमिनल केसेस की गई। ये नरेंद्र मोदी की सरकार है और उन क्रिमिनल केसेस में से हर जगह दाल सीज की गई और वो लोगों तक पहुंचाई गई। आप हर एक प्रदेश में देख सकते हैं। जब दाल की कीमतें बढ़ी तो एक्सपोर्ट रुकाया गया, काबुली चना नहीं रुकाया गया लेकिन एक्सपोर्ट रुकाया गया। जो दालें आ रही हैं भारत में, जो भारत में दालें आ रही है उसमें पूरी तरह जीरो इंपोर्ट ड्यूटी लगाई। स्टॉक लिमिट अगस्त तक बढ़ाया गया। स्टॉक लिमिट इतने लंबे तक बढ़ाई नहीं जाती है, आदरणीय मंत्री जी यहाँ पे हैं वो जानते हैं। तो दालों की स्टॉक लिमिट भी बढ़ाई गई। आज मोज़म्बिक, मलावी हो या कोई और राष्ट्र हो, जहां से हम दाल लाने की पूरी कोशिश करते हैं और पूरी तरह से।
Madam, one minute, one minute.
Yes sir.
I want to know the sense of the house to extend one hour for this discussion.
We will finish it. नहीं नहीं, आज आज कल कल दूसरा काम, कल कोई और दूसरा काम करेंगे, इसको खत्म करिए, खत्म करिए।
Let uh, up to seven o'clock, then we will decide. One hour, one hour.
Karuna Karunakaran जी का कंप्लेंट है कि ये ये डेफर होता है बार बार।
हाँ, ठीक है. Yes, you continue, madam.
नहीं नहीं, आज आज करेंगे, अभी कराएंगे नहीं।
Seven o'clock, then we will decide. Then you continue, madam.
Sir, Mozambique, Malawi, Vietnam, जहां कहां से दालें हम ला रहे हैं, उन दालों की लाने की कोशिश पूरी तरह की जाती है। ये बात भी सच है, मेहताब जी ने कहा था कि हमें सिर्फ ये नहीं देखना है कि दालें कैसे ला सकते हैं, हमें ये देखना है कि देश भर में उसका उत्पन्न कैसे बढ़ सकता है, उसको हम ताकत कैसे बढ़ा सकते हैं। तो इसीलिए मैं कहती हूँ उनकी बात बिल्कुल सही है। ये हमारी काम करने की स्थिति वर्तमान की है, भवितव्य का सोचा हुआ है। आज आप किसान के बारे में कहते हैं कि देश के किसान रीढ़ की हड्डी है, रीढ़ की हड्डी है, लेकिन इस रीढ़ की हड्डी को कमी हमने देखा है कि रीढ़ की हड्डी कैसे मजबूत कर सकते हैं। आज उस रीढ़ की हड्डी को मजबूत करने के लिए हमें किसानों को ताकत देनी बहुत जरूरी है। ये महंगाई कहाँ से जुड़ी हुई है? आज आप महाराष्ट्र में देखिए, इतने जोर से चिल्ला चिल्लानी चालू थे, महाराष्ट्र में क्या हो रहा है, महाराष्ट्र में क्या हो रहा है। महाराष्ट्र एक में वह ऐसा राज्य है, गत दो सालों से जो जो कांग्रेस की पदाधिकारियों ने बनाई हुई मार्केट कमेटी उन सबको बर्खास्त कर दिया है और सीधे किसान जो होता है वो सीधे लोगों को अपना माल बेचता है। तो बिचौलियों के बीच में हम जब दुराई डिमांड और सप्लाई के बीच को हम अलग कम करना चाहते हैं अंतर, जिससे हम बिचौलिया और इन लोगों की तकलीफ ना हो। दाल और पल्सेस पे मेहताब जी ने एक अच्छा बोला कि ये सेक्टर को ऑर्गेनाइज होना चाहिए, और मैं बिल्कुल मानती हूँ। जब किसान फसल बीमा योजना प्रधानमंत्री जी ने की, वो रबी हो खरीफ हो, उसमें बहुत महत्वपूर्ण और ऐतिहासिक ये बात की गई है कि उसमें न कैप रखा गया है, न किसान को पूरी कहीं ना कहीं लिमिट है कि आप इतना प्रीमियम भरिए या ना करिए। लिमिट प्रीमियम की जो कुछ हो खुद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भरेगी, जितना किसान अपने रूप से कर सकते हैं वो दे सकता है। आज किसान को वो ताकत देना बहुत जरूरी है जिससे वो ताकत बढ़ती है। इस रीढ़ की हड्डी को हम ताकत देते हैं तो सबसे पहले बीज बोने से पहले खाद की जरूरत पड़ती है। सर, खाद मैं बचपन से अखबार पढ़ती आ रही हूँ और हर दूसरे हफ्ते ये और रबी और खरीफ के तो वक्त तो अखबार पढ़ती हूँ, लेकिन हर वक्त ये अखबार में पढ़ती आ रही हूँ कि खाद के लिए किसान गया और लाठी खा के वापस आ गया। ये सालों साल हम देखते आ रहे हैं कि खाद के लिए किसान पहुंचता है और सिर्फ सिर्फ खाद नहीं तो लाठी खा के ही वापस आ जाता है। लेकिन गत दो वर्षों से डिमांड और सप्लाई के बीच का अंतर बिचौलियों को निकाल के जिस प्रकार से कम किया गया है, आज मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ प्रधानमंत्री जी को। जब किसान खाद की डिमांड करता है तो उसे लाठी नहीं तो खाद ही मिलता है। ये सप्लाई आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मोदी जी ने किया है। वो नीम कोटेड यूरिया हो, वो रासायनिक खाद हो, डिमांड और सप्लाई के अंतर जब कम होता है तब इस प्रकार की होर्डिंग नहीं होती है। मैं सालों से ये भी सुनती आ रही हूँ, यहाँ पे आदरणीय Yuva नेता है नहीं जिन्होंने मुझे मार्केट में जाती हूँ कि नहीं पूछा गया, लेकिन मैं उनको ये पूछना चाहती हूँ, सालों से, मैं तो पैदा होने के और सालों, कई सालों से लोग हर वक्त गरीबी हटाओ गरीबी हटाओ, किसानों के लिए कुछ काम करो, गरीबी हटाओ से लेके हमारा हाथ गरीबों के साथ, यही मैं नारे सुनते आ रही हूँ, सुनते आ रही हूँ, सुनते आ रही हूँ। ये देश की जनता जानती है कि गरीब हटे या गरीबी हटी, लेकिन इनकी कुछ सात आठ पुश्तें बिल्कुल इस देश में सेट हो गई है। इस प्रकार की गरीबी हटाओ का नारा राजनीतिक इन लोगों ने किया हुआ है। मैं इतना ही कहना चाहती हूँ, जिस प्रदेश से मैं आई हूँ, हम किसान की ताकत जब निर्माण करेंगे तो ही उस प्रकार से खाद निर्माण होगा, बीज बोया जाएगा और फसल लोगों तक पहुंचेगी। हाँ बिल्कुल, हम चाहते हैं कि देश में जितना उत्पाद हो उतनी ही प्रकार से हमारे लोगों तक वो ताकत मिले, लेकिन उस उत्पाद के लिए, उस किसान के लिए क्या जरूरी है। पंद्रह वर्ष में महाराष्ट्र में कांग्रेस की सरकार थी, मैं महाराष्ट्र से हूं, पंद्रह वर्ष में सबसे ज्यादा किसान आत्महत्या, किसान की आत्महत्या के बारे में Yuva नेता ने कहा था, पंद्रह वर्ष में महाराष्ट्र में किसानों की आत्महत्या सबसे ज्यादा हुई।
क्यों हुई, किसकी सरकार थी? वो किसान आत्महत्या करता था, उसमें कारण कई थे, लेकिन एक कारण महत्वपूर्ण था, उसे खाद चाहिए था, उसे पैसा चाहिए था, उसे फसल बीमा योजना चाहिए थी। लेकिन जब वो किसान लोड शेडिंग सोलह सोलह घंटे बिजली नहीं होती महाराष्ट्र में थी, आज बिजली पूरी तरह से सरप्लस है, लेकिन वो पंद्रह वर्ष बिजली महाराष्ट्र में नहीं होती थी, तो वो किसान जब आत्महत्या करता था तो अध्यक्ष महोदय, इतनी दुखद बात है कि उस समय जब कांग्रेस और एन सी पी की सरकार थी तो एफ I R में जब किसान की आत्महत्या की दर्जी की जाती थी तो उसमें ये लिखा जाता था कि उसका दिल किसी पे आ गया था और दिल टूट गया, इसलिए उसने शराबी होके देवदास बन के अपनी आत्महत्या कर ली। और ये सिर्फ एक ऐसी एफ I R नहीं, ऐसी अनगिनत एफ I R है कि जहां पे किसानों की आत्महत्या का एक मजाक बना दिया था।
Ji,
और ये हमें कहेंगे कि महंगाई की इतनी चिंता है।
please now now please conclude.
Madam, on the second one, महत्वपूर्ण बात विमेन एम्पावरमेंट की है।
अब अब लास्ट लास्ट वन करो।
बस मैं दो मिनट में खत्म करती हूँ। महत्वपूर्ण बात विमेन एम्पावरमेंट की कहा जाती है। आज हम सब ये जानते हैं, गांव गरीब में महिला चूल्हा फूंक के अपनी जिंदगी फूंक देती थी। अमेठी हो, रायबरेली हो, मुंबई हो, पूरे देश भर में हो, कभी इन लोगों ने साठ साल में ये सोचा मैडम कि ये चूल्हा फूंक फूंक के हमारी माई जो हमें पुश्तों में वोट दे रही है, वहां तक कभी एल पी जी का गैस पहुंचा? ये उज्ज्वला योजना से हमारे प्रधानमंत्री जी ने गैस पहुंचा है। मैं जानती हूँ समय की सीमा कम है, लेकिन आंकड़ों के एक दूसरे के साथ हम लोग जब आंकड़ों की लड़ाई करते तो आंकड़ों की लड़ाई में कहीं ना कहीं हमें भी आंकड़े देने पड़ते हैं। और ये आंकड़े कोई गवर्नमेंट के आंकड़े या कहीं के नहीं है मैडम, ये आंकड़े वर्ल्ड बैंक डेटा के आंकड़े हैं। इन आंकड़ों में यही दिखाया गया है कि जब जब कांग्रेस की सरकार आई है तभी मुद्रास्फीति माने इन्फ्लेशन बढ़ता जाता था, और जब जब अब नॉन कांग्रेसी सरकार आई है तभी तभी इन्फ्लेशन घटता गया है। वो इंदिरा इंदिरा जी की non counting two years of emergency में एवरेज टेन परसेंट है और हाईएस्ट सेवेंटी फोर में ट्वेंटी एट परसेंट है मैडम। मोरारजी की जब सरकार आई नॉन कांग्रेसी एवरेज फाइव पॉइंट सेवन हो गया। आदरणीय इंदिरा जी की फिर से सरकार चौरासी तक आई आई तो दस प्रतिशत पांच, राजीव गांधी जी की सात प्रतिशत, नरसिम्हा राव दस प्रतिशत, अटल बिहारी वाजपेयी पांच प्रतिशत इन्फ्लेशन घट गया। और जब मनमोहन सिंह जी छोड़ के गए थे तो वो तेरह प्रतिशत थी। नरेंद्र मोदी जी ने पहले ही साल में छह प्रतिशत इन्फ्लेशन नीचे लाई। मैं अंत में इतना ही कहना चाहती हूँ मैडम कि यहाँ पे हम हर वक्त कहते हैं कि हर चीजों का जुमला बनाया जाता है। हम हमारे प्रधानमंत्री को लोह पुरुष के रूप से देखते हैं कि वो लोहे की तरह लोगों से लड़ते हैं और लोगों के लिए काम करते हैं, बुराई के खिलाफ लड़के हमारी गोर गरीब जनता के लिए हमें काम करना है। हम उन्हें आयरन मैन कहते हैं, लेकिन ऐसे आयरन मैन पे ऐसे युवराज जब प्रश्न उठाते हैं जो साठ साल से सोए हुए स्लीपिंग ब्यूटी जो यही सोते रहते हैं, उनके बारे में मैं क्या कहूं। इन लड़ाई में हमें ना पड़ते हुए सब साथ में मिले और महंगाई का जो मैंने वर्ल्ड बैंक डेटा दिया है उस रूप से देख के महंगाई कम हो रही है। तो मैं जानती हूं कि इतनी हिम्मत उन्होंने कैसे की महंगाई की कि सौ चूहे काके बिल्ली हज को गई। यही कांग्रेस को मैं कह सकती हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।